Hello friends, welcome to JK Shorthand Planet. So friends, आज से हम शुरू करने जा रहे हैं बेसिक Typing Course. Typing सीखने से पहले हमें कीबोर्ड के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और सबसे पहले हम जानेंगे कीबोर्ड के बारे में। सो फ्रेंड्स, ये जो आप रो बीच में देख रहे हैं, बीच वाली A S D F G H J K L, इस रो को हम बोलते हैं होम रो। और जो इसके ऊपर है Q W E R T Y U I O P, इसको हम बोलते हैं अपर रो। और जो होम रो के नीचे वाली रो है Z X C V B N M, इसको हम बोलते हैं लोअर रो या बॉटम रो। ओके फ्रेंड्स, इसके साथ दो शिफ्ट के कीज़ होते हैं, एक लेफ़्ट साइड पे होता है और एक राइट साइड पे होता है। एक बैक स्पेस की है, इससे हम डिलीट करते हैं। कैप्स लॉक, टैब, इस की को बोलते हैं टिल्डे की, T I L D E, tilde key. Friends, ये की हमारा अप्रॉक्सीमेशन में यूज़ किया जाता है। जब भी हमें कोई कैलकुलेशन को, कैलकुलेशन का आंसर हमने अप्रॉक्सीमेशन में शो करना हो तो हम टिल्डे की को यूज़ करते हैं। और ये की है एस्केप की, जिसके ऊपर लिखा है ई एस सी, इसको हम बोलते हैं एस्केप की। ये सारे हमारे फंक्शन कीज़ हैं। ओके फ्रेंड्स, और ये आल्ट की और ये विंडो की। और Q W E R T जो हमारी रो है, जिसको हम अपर रो बोलते हैं, और इसके ऊपर जो हमारी रो आई है, जो नंबरिंग लिखी है, इनको हम नंबर रो बोलते हैं। One two three four five six seven eight nine zero, ये जो रो है इसको हम नंबर रो बोलते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा बेसिक इंट्रो कीबोर्ड के बारे में। तो आज हम टाइपिंग का डे वन में आज हम करेंगे फर्स्ट लेसन। आज हम होम रो सीखेंगे, जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट रो भी है। आज हम इसके बारे में सीखेंगे। होम रो में जो आपने स्टार्ट करना फर्स्ट, आपने फ्रेंड्स ये हमारा हाथ है, One two three four five six seven eight, eight fingers जो हमारी हैं लेफ़्ट और राइट हैंड की, ये हमारी टाइपिंग में यूज़ होंगी। और हमारा राइट हैंड का जो थंब है ये स्पेस बार के लिए यूज़ होगा। इस तरह से फिंगर्स की जो प्लेसिंग है वो आपने इस तरह से करनी है। एफ और जे के ऊपर ये जो फ्रेंड्स डॉट सा बना है, ये हमारी ये जो दो फिंगर्स हैं इनके लिए होता है, इनकी प्लेसिंग के लिए होता है। इस तरह से हमने अपना हाथ इसके ऊपर रखना है।
A S D F इस साइड से सेमीकॉलन एल के जे जी और एच को ऐसे छोड़ना है। फर्स्ट लेसन में हमने क्या करना है, फर्स्ट लेसन जो हमारा होगा आपने करना है A S D F G F space semicolon L K J H J space. इसको रिपीट करना है फ्रेंड्स आपने फिर से A S D F G F space semicolon L K J H J space. फिर से फ्रेंड्स एक बार फिर से करते हैं A S D F G F space semicolon L K J H J space. Friends F के बाद जो आपने जी प्रेस करना है वो आपने इसी फिंगर के साथ प्रेस करना है, और जे के बाद जो आपने एच प्रेस करना है वो आपने इस फिंगर के साथ करना है। फिर से एक बार देख लीजिए A S D F G F space semicolon L K J H J space. और फ्रेंड्स हाथों की प्लेसिंग आपने इस तरह से रखनी है। होम रो हम इसको इसलिए बोलते हैं, हम जितनी भी टाइपिंग करेंगे फ्रेंड्स हमारा, हमारे जो हाथ, हाथ की प्लेसिंग है वो होम रो पे रहेंगी, ठीक है। अगर हम इस रो पे जाएंगे तो हमने वापस इसी रो पे आना है, इस रो, इस रो पे जाने के बाद भी हमने इसी रो पे वापस आना है, इसलिए हम इसको होम रो बोलते हैं, ठीक है। अगर हम घर से बाहर जा रहे हैं तो बाहर जाके जब हमारा काम ख़त्म हो जाएगा तो हमने घर में ही वापस आना होता है, इसलिए इसको हम होम रो बोलते हैं। सो फ्रेंड्स इसको आपने प्रैक्टिस करना अच्छे से, A S D F G F space semicolon L K J H J space, इस तरह से आपने इसको प्रैक्टिस करना है। कोशिश कीजिए कि आप एक पेज ले लीजिए, वाइट पेज लीजिए एक, उसके ऊपर आप लिखिए, डिवीजन कीजिए एक उस पेज की, लेफ्ट साइड पे आप लिखिए A S D F G, बीच में इस, डिफ्रेंशिएट कीजिए उसको, डिवीजन कीजिए उसकी। राइट साइड पे आप लिखिए सेमीकॉलन एल के जे एच। फिर पेज को आप अपने सामने रख लीजिए, जहाँ राइट हैंड साइड रखिए पेज को अपने, और पेज के ऊपर आपने देखना है, कीबोर्ड की ओर आपने बिल्कुल नहीं देखना, कोशिश करनी है कि आप कीबोर्ड की ओर देखो ही ना, और आपने इनको याद करने की कोशिश करनी है। साथ में आपने इसको टाइप करना है और साथ में आपने बोलते जाना है और इसको याद करने की कोशिश करनी है।
जैसे आपने देखना स्टार्टिंग में आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, पर लेकिन धीरे धीरे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाओगे धीरे धीरे क्या होगा कि आपको ये याद होना स्टार्ट हो जाएगा, आपकी फिंगर से चलना अपने आप स्टार्ट हो जाएंगी जैसे जैसे आप प्रैक्टिस इसकी प्रैक्टिस करोगे। और फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट ये है कि आपने डेली डेली आपने कम से कम दो घंटे टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है अगर आप अच्छी टाइपिंग सीखना चाहते हैं। आपने डेली कोशिश करनी है कि दो घंटे आप टाइपिंग को करो। अगर दो घंटे नहीं निकलते हैं तो एक घंटा तो आपने कोशिश करनी है कि इसको प्रैक्टिस करना ही करना है अगर आप अच्छे से टाइपिंग सीखना चाहते हो, ठीक है। अगर कोई दो घंटे देता है तो एक घंटा सुबह दे टाइपिंग को, एक घंटा शाम को दे, तो अच्छे से इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इसमें वो है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंट रहना आपने, जितना आप कंसिस्टेंट रहोगे उतना ही बेटर आपको ये आएगी। सो फ्रेंड्स, मैं आपको ये दिखा देता हूँ एक बार कि आपने जो वाइट पेज राइट साइड पे रखना है उसकी डिवीज़न आपने किस तरह से करनी है, वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ करके कि आपने किस तरह से उसकी डिवीज़न करनी है। एक बार देख लीजिए आप वो। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आपने करनी है पेज की डिवीज़न। इस तरह से लिख लीजिएगा पेज पे, लाइन डालनी है बीच में आपने A S D F G right side पे, semi colon L K J H। इसको आपने पेज को राइट साइड पे रखना है, अपनी पेज को राइट साइड पे रखना है और राइट साइड की ओर पेज की ओर देखना आपने, आपने इनको देखना है और कीबोर्ड को आपने बिल्कुल नहीं देखना, कीबोर्ड के ऊपर आपने सिर्फ टाइप करना है, ठीक है। आपने ध्यान पेज के ऊपर रखना अपना। जितना कम आप कीबोर्ड को देखोगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। आप अच्छे से इसकी प्रैक्टिस कीजिए फ्रेंड्स। यही था हमारा आज का डे वन टाइपिंग के लिए। आज डे वन में हमने होम रो करी है। ओके फ्रेंड्स, इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। अब डे टू में हम क्या करेंगे, होम रो से जितने वर्ड्स बन सकते हैं हम उतने वर्ड्स बनाएंगे और उन वर्ड्स की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, ताकि हमारी ये जो होम रो है ये हमारी होम रो अच्छे से पक्की हो सके। ओके फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का डे वन का लेसन। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी। अगर फिर भी आपको इनमें कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। Thanks for watching this video, have a nice day.